नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और अच्छे रहेंगे, ऐसा उम्मीद है और विश्वास है मुझे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आज का हमारा जो वीडियो है, टॉपिक है, वो है कि पीजीटी हिस्ट्री का जो क्वेश्चन बैंक है जो पूछा गया है 2017 में, आज हम इस वीडियो के माध्यम से इस क्वेश्चन बैंक को देखने वाले हैं कि आखिर क्या पूछा गया था और कैसा सवाल आया था। अगर आप बिलोंग करते हैं झारखंड से और आप अगर जेएसएससी जो पीजीटी का फॉर्म है आप अगर अप्लाई कर रहे हैं हिस्ट्री से, तो एक बार इस वीडियो को देखना तो आपको ज़रूर चाहिए, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमें किस तरह से तैयारी करनी चाहिए और कितना तैयारी करनी चाहिए कि हमारी जो तैयारी है वो अच्छे तरीके से बन जाए और हमारा एग्ज़ाम पास हो जाए, मतलब क्रैक कर जाए। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं सर, ये जो झारखंड लिखा है, Jharkhand staff selection commission post graduate train teacher competitive examination 2017 PGTTC 2017, ठीक है। अब बात करें कि यहाँ पर जैसे देख रहे हैं जो जिसका आईडी है इसको हाइड किया गया है चूँकि, और उसका नाम को, ठीक है। आप यहाँ सेंटर देख सकते हैं, ये टेस्ट का सेंटर कहाँ मिला था, तो आई ओ एन डिजिटल, ठीक है, जॉन I D Z Tupudana में इसका सेंटर मिला था। ये कब हुआ एग्जाम, तो टेस्ट हुआ इक्कीस तीन दो हज़ार अठारह को एग्जाम हुआ। नेक्स्ट बात करें टाइम की, तो अढ़ाई से साढ़े पाँच वाला शिफ्ट में हुआ था। Then हम बात करें सर पीजीटी हिस्ट्री सब्जेक्ट का, तो चलिए झारखंड सरकार के द्वारा लिया गया था 2018 में। अब एक एक करके सवालों को हम लोग आसानी से सॉल्व करते हुए, चेक करते हुए, देखते हुए पढ़ते जाएंगे। तो थोड़ा सा हम आपको जूम कर देते हैं ताकि आपको पढ़ने में परेशानी ना हो। पहला सवाल लिखा है कि 1919 के भारत सरकार अधिनियम के तहत केंद्र के ऊपरी विधायी सदन को क्या कहा जाता था? तो इसका राइट आंसर होगा काउंसिल ऑफ स्टेट, राज्य का परिषद कहा जाता था। Then हम सेकेंड क्वेश्चन की बात करें तो सेकेंड क्वेश्चन, अ, बहुत ही छोटा लिखा है, पर हम इसे जूम करके आपको अच्छे तरीके से दिखाने की कोशिश तो जरूर करेंगे दोस्तों। व्यापार और सहायता जो नए देशों के लिए फायदेमंद माना जाता है, वास्तव में, वास्तव में राष्ट्रों के संसाधनों पर हावी होने और, और शीर्षकों के लाभ के लिए उपयोग करने का एक आ, आड़ है। यह कथन किसका है या किसने कहा था? तो नासिर जी ने कहा था। Then हम क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं कि क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या कहता है।
क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है कि निम्नलिखित में कौन सा विकल्प एक वीर, वीर शैव महिला संत से संत का नाम है? तो इसका राइट आंसर है अक्का महादेवी। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है किस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल का पद बनाया गया था? तो अधिनियम विनिमय 1773 के तहत बंगाल का गवर्नर जनरल का पद बनाया गया था। अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। बंगाल के गवर्नर सूबेदार का नाम बताइए जिसने अहोम शक्ति पर शानदार जीत प्राप्त की थी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? हम सारे ऑप्शन को पढ़ेंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा और साथ ही साथ ये वीडियो थोड़ा सा आपको बोरिंग भी लग सकता है, इसीलिए हम डायरेक्ट मुद्दा की बात करते हैं, डायरेक्ट आंसर मीर जुमला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें तो मुगल काल में विदेशी व्यापारियों और स्थानीय व्यापारियों के बीच मध्यस्थता करने के प्रचलित प्रणाली का नाम क्या था? मतलब विदेशी व्यापार और स्थानीय व्यापार दोनों के बीच में जो व्यापार होता था, इसका मध्यस्थता जो मीडिएटर था उसको करने के लिए जो सिस्टम का नाम क्या था? तो पार संस्कृति आड़तिया था। हम आगे की ओर बढ़ते हैं, क्योंकि हमें टोटल डेढ़ सौ सवाल तो करने हैं ना, अभी हम बहुत पीछे हैं। कोसथ जो एक राजनीतिक नेता थे, इसका संबंध किस देश से था? हंगरी से था। क्वेश्चन नंबर एट, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ग्रेट पावर शब्द को किसके द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था? तो शक्तिशाली देश, सुपर पावर, शक्तिशाली देश। नेक्स्ट कहता है कि कालीबंगा में निम्नलिखित में से कौन सी सबसे महत्वपूर्ण खोज थी? इसका राइट आंसर होगा अग्निवेदियां। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या कहता है? टेन में लिखा है कि तानसेन को निम्नलिखित में से किसके द्वारा मुगल, मुगल अदालत में संरक्षित किया गया था? तो अकबर। क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर आगे बढ़ते हैं। कहता है मैडम कामा जातीय रूप से समुदाय से संबंधित है, किससे? तो पारसी समुदाय से संबंधित है। नेक्स्ट है यूरोपीय आर्थिक समुदाय को कब यूरोपीय संघ के रूप में गठित किया गया था? एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को। वेदांग उपवेद दर्शन शास्त्र के छह है ना विद्वत्तापूर्व पूर्ण पाठों को एक साथ क्या कहा जाता है? स्मृति साहित्य कहा जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नाटो की स्थापना निम्नलिखित में से किस मान्यता से को स्वीकार करती है, है ना? तो इसका राइट आंसर होगा अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा आवश्यकता के लिए क्षेत्रीय गठजोड़ प्रधान है। भारत में आधुनिक उपन्यास के जन्मदाता के रूप में किसे जाना जाता है दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय।
क्वेश्चन नंबर 16 कहता है कि सल्तनत और मुगल काल के दौरान मध्य और पश्चिम एशिया के साथ थलचर व्यापार, क्या लिखा यार, हाँ वही लिखा थलचर, ठीक है, निम्नलिखित में से किसके हाथों में था? तो मुल्तानी के हाथों में था। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 70 की ओर। 70 में लिखा है आम्रपाली को किस रूप में जाना जाता है? इसका राइट आंसर है बौद्ध तपस्वी। क्वेश्चन नंबर 18 की ओर आगे बढ़ते हैं। छत्रपति शिवाजी कभी-कभी प्रमुखों के राजस्व अनुदान दिया करते थे, जिसे निम्नलिखित में से क्या कहा जाता था? सरंजाम कहा जाता था। 19 में अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है, है ना? अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? विष्णुगुप्त के द्वारा लिखा गया है। 20 इटली में नवजागरण का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसके द्वारा अनिवार्य रूप से किया गया था? अभिजात वर्ग से, है ना। आगे बढ़ते हैं 21 पेशावर में सोनार गांव तक की शाही सड़कों के बगल में दिल्ली के सुल्तानों ने यात्रियों के लिए कौन सी सुविधाएं विकसित की थी? सराय की सुविधा। 22 चीन के उस कार्यवाहक राष्ट्रपति का नाम बताएं जिन्होंने कुओमिंतांग राष्ट्रवादी सेना की हार के बाद कम्युनिस्टों के साथ बातचीत शुरू की। इसका राइट आंसर होगा ली तुसुंग जैन। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हर्षवर्धन द्वारा जारी प्रशासनिक शिलालेखों में निम्नलिखित में से कौन सा नाम दिया गया है? बांसखेड़ा ताम्रपत्र दिया गया है। 24 कहता है किस मराठा शासक ने पेशवाओं को मराठा राज्य का प्रबंधन सौंपा था? शाहू महाराज। अगले सवाल की ओर आगे बढ़ेंगे। विंसेंट ए स्मिथ किस परंपरा से संबंधित हैं? साम्राज्यवादी स्कूल से संबंधित रखते हैं। 26 की ओर आगे बढ़ते हैं। भारत को याद रखना चाहिए कि वह क्या थी और मैं क्या लिखा है, क्या थी, ज्ञात होना चाहिए, हाँ ज्ञात होना चाहिए कि वह क्या हो सकता है और पूर्व में एक बार फिर सूरज उगेगा और पश्चिम देशों को प्रकाशमान करेगा। ये शब्द किसके हैं? Annie Besant. 27 में क्या लिखा है? किस प्रकार स्थूल औजारों में चालकोलिथियम लिथियम संस्कृतियों में सिंधु घाटी परंपरा की निरंतरता ढूंढी जा सकती है? मिट्टी के बर्तन।
28, फराजी आंदोलन का असली उद्देश्य क्या था? फराजी आंदोलन का असली उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था कि अंग्रेजों को निष्कासन और मुहम्मदन की शक्ति को बहाली करना, बहिष्कार करना। नेक्स्ट है, बंगाल की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या था? Asiatic researches. चलिए 30 क्वेश्चन, किसान मालिकों को यह भी कहा जाता था गहपति। वेरी गुड। 31, निम्नलिखित में से कौन सा वेनेजुएला के महत्वपूर्ण प्रसिद्ध नेता का नाम है? Simon Bolivar. आइए 32 की ओर आगे बढ़ते हैं। कहता है सामग्री का संचार जो एक जो कि वित्तीय प्रणाली का विकास, जो पैसों का मुलभ है ना सुलभ है, हस्तांतरण अनुत्व करवाता के कारण सुगम बन गया था, निम्नलिखित में से किस उपयोग के माध्यम से किया गया? हुंडी। आइए 33 क्वेश्चन, कहता है किस देश में उन्नीस सौ चौरानवे में पहली बार गैर नस्लीय और लोकतांत्रिक चुनाव हुए थे? दक्षिण अफ्रीका। ठीक है, जहाँ काले और गोरे का भेदभाव होता था कभी पहले। अकबर ने धरती को चूमने की परंपरा शुरू की जिसे अन्यथा कहा जाता था। ठीक है, पबोस। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि रोम, भारत और चीन के बीच सिल्क मार्ग में पोतांतरण केंद्र स्थित था, तो इसका राइट आंसर था बल्ख। 36, निम्नलिखित में से वो लोकप्रिय धार्मिक व्यक्ति कौन था जिसका जहांगीर के साथ अच्छा संबंध नहीं था? शेख अहमद सरहिंदी। आइए 37 की ओर आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन मध्यकालीन चिकित्सा पाठ के लोकप्रिय लेखक हैं? हाकिम मोहम्मद रजा। आइए 38 की बात करते हैं। गांधीवाद ने भारतीय राजनीति में पहली बार राजनीतिक राष्ट्र के अंतर्गत सभी लोगों को शामिल करने का एक विचारधारात्मक आधार प्रदान किया गया। यह कथन किसका है? R P Dutt. R P Dutt. शायद ये क्वेश्चन तो भैया ट्रांसलेट नहीं हो पाया है, बट नो टेंशन, कोशिश तो करेंगे इसको भी। इंडिगो रिवॉल्ट इन 1860 में ऑकर्ड इन, मतलब जो इंडिगो रिवॉल्ट का मतलब होता है ना कि, अ, जैसे कि मतलब रिवोल्यूशन का मतलब क्रांतिकारी हुआ था, ठीक है, तो ये हुआ था बंगाल में। चूँकि ये अंग्रेजी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसके अनुसार से थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट बात करें तो 40 वाला भी, 40 का क्वेश्चन कुछ पता नहीं चल रहा है। आ, हाँ, एक चीज़ तो पता, who among the following was the leader of the, है ना, क्रिस्टिस पॉलिटिकल मूवमेंट। तो क्रिस्टिक पॉलिटिकल मूवमेंट के नेता कौन थे? तो विलियम लेव, है ना, विलियम लोवेट थे। 41 की ओर आगे बढ़ते हैं। कहता है ग्रामीण स्तर के विवादों का मध्यस्थता करने वालों को क्या कहा जाता था? कहता है मध्या मसासी। आइए 42 की ओर आगे बढ़ते हैं। चीनी या मंगोलिया चिकित्सा चीन कला स्कूल का कौन सा मुगल शासक ने भारत में लाया और अपने राज दरबार में पेश किया? अकबर ने। नेक्स्ट है अशोक ने महारक्षिता को किस देश में भेजा था? इसका राइट आंसर है यूनान। ठीक है, आइए 44 की ओर आगे बढ़ते हैं। ब्रिटिश संसद द्वारा अमेरिकी उपनिवेशों पर लगाया गया पहला प्रत्यक्ष कर कौन था? स्टैम्प अधिनियम 1765। हड़प्पा स्थल की खुदाई किसके मार्गदर्शन में की गई थी? एम एस वत्स के मार्गदर्शन पर। अफ्रीका के किस भाग से दिल्ली सल्तनत काल के दौरान एक छोटी संख्या में दास आयात किए गए थे? तो आइए बात करते हैं अबिसिनिया। नेक्स्ट है 47, किस चीनी बौद्ध भिक्षु ने चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान भारत का दौरा किया गया था? फायान। शिकार और भोजन एकत्र करने से कृषि और बस्ती में हुए बदलाव किस रूप में जाना जाता है? नवपाषाण क्रांति। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किए गए प्रस्ताव जिसमें भारत के आर्थिक विकास की योजना किस नाम से लोकप्रिय थी? बॉम्बे योजना। नेक्स्ट है कि कौन सा बॉम्बे के कपास वस्त्र उद्योग में परिवेश का हिस्सा बन गया था? तो श्रम आतंकवाद, लेबर मिलिटेंसी। चोलों के पैडी कावल कूली निम्नलिखित में से किसका उल्लेख करती है? पुलिस कर का। समाजवाद अपनी सीमा के बाहर एक राज्य की शक्ति का विस्तार है, हैंस मोरगेंथो। आइए 53, चार प्रसिद्ध तंजोर बंधुओं चिन्नैया, पन्नैया, बादीवेलु, है ना, ये इत्यादि का नेतृत्व करता था भारतनाट्यम का। नेक्स्ट है वसाइल संधि की धारा 231 क्या संदर्भित करती है? युद्ध दोषिता खंड। आगे बढ़े तो 55 कहता है tear drop on a lotus leaf जो कि आधुनिक कला का एक उत्कृष्ट कृति है, इसके शिल्पी कौन थे?
रविंद्रनाथ टैगोर। आई 56 कहता है मेनसेविक किस विचारधारा के थे? तो मध्य मार्गी विचारधारा के थे। नेक्स्ट है who was the French monarch the got officially, क्या लिखा है उतना पढ़ा नहीं रहा है, हाँ, proclaimed by the National Assembly by French liberty, तो लास्ट में पढ़ाया ये लुई सोलहवीं। हाँ, ये क्लास 9 का ये लुई सोलहवीं के बारे में कुछ बोला है, हमको ये समझ में नहीं आया, इसलिए हम आगे बढ़ रहे हैं। रेड क्लिफ सीमा पुरस्कार कब प्रकाशित किया गया था? 17 अगस्त 1947 को, 47 को दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं इसका 58 तक कंप्लीट हो चुका है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। क्वेश्चन नंबर 59, 59 कहता है कि which bank act as the fiscal agency of the central government of China? So bank of China. Then आगे की ओर बढ़ेंगे, सब द मिडिल पैसेज का अर्थ क्या है? ट्रांस अटलांटिक गुलाम व्यापार। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which edict a mention was made about Ashok Greek, तो ये है 13 रॉक एडिक्ट। तो ये तो भैया हिस्ट्री का चीज़ है और उतना डीप तो हमें नहीं पता, तो जितना आता है मैं बता देता हूँ। ब्ले-, बेलग्रेड में आयोजित निर्गुट गुट निरपेक्ष देशों के पहले सम्मेलन में लगभग देशों ने भाग लिया था 25। 63 डेक्कन का सबसे प्रसिद्ध बीजपुरी स्मारक कौन था? तो इब्राहिम रोजा। 64 क्या कहता है? धार्मिक पुनरुद्धारवादी आंदोलन जिसने अफगानों को उकसाया और उसका नाम क्या था? उसका नाम था रोशनाई। अगले क्वेश्चन, मिलिंद पन्हा को किस भाषा में लिखा गया था? पाली। I S 66, Kanchipuram में मंदिर वास्तुकला और किस शुरुआती द्रविड़ शैली का सबसे अच्छा उदाहरण है? कैलाशनाथ। I S 67, Sindhu घाटी सभ्यता के पतन का मुख्य कारण क्या था? तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो मुख्य कारण था पतन का, वो परागृहों द्वारा आक्रमण। The centre of police strike movement in 1980 was so G dance. Next है, जापानी वित्तीय अल्प जनतंत्र को नीचे दिए गए नामों से कौन दर्शाता है? जायबत्सु, जायबत्सु। 1935 के भारत सरकार अधिनियम में सबसे महत्वपूर्ण प्रस्तावना क्या थी? तो जो थी प्रांतीय स्वायत्तता थी, और क्या थी? I S 71, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ये जो आंसर लिखा है तो इकोनॉमिक्स का सवाल, लेकिन पता नहीं इसमें कैसे पूछ दिए। 1980 के दशक में किस अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी ने पेरू के रूप में क्रेडिट के लिए आयोग घोषित कर दिया था? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने।
नेक्स्ट है, मैं पूर्ण स्वराज में कुछ कम से संतुष्ट नहीं होऊंगा, हम करेंगे या मरेंगे, हम या तो भारत को स्वतंत्र कर देंगे या हम प्रयास में मर जाएंगे। यादगार बयान किसके थे? महात्मा गांधी के। क्या लाजवाब कहा है। इस बात को बोलने में ना और सुनने इसका जो कथन है वो बहुत ही ज़बरदस्त और लाजवाब की बात है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं थोड़ा हम लोग 73 की बात करते हैं। तो 73 जैसे कि हम इसका हिंदी तो नहीं बता पाएंगे, ठीक है, चूँकि ये इंग्लिश में लिखा हुआ है और हम अगर हिंदी में लिखा होता तो मैं बहुत ही इजी वे में बता सकता था, नो डाउट, पर इंग्लिश में लिखा है तो मैं नहीं बता सकता। पर इतना लिख लीजिए, एंग्लो मराठा एंड एंड हुआ था ट्रेटी ऑफ क्या लिखा है, सालवाई, थोड़ा थोड़ा समझ सकते हो, नो डाउट। नेक्स्ट है सुब्रवादी सूफी ऑर्डर वाज, ठीक है, तो लिखा होगा शिहाबुद्दीन, है ना, शिहाबुद्दीन सुहरवादी। तो कुछ कुछ चीज़ें हैं जो ट्रांसलेट नहीं हो पाया ना, इसलिए। तमिल साहित्य कुलोथुंगन पिल्ले तमिल के लेखक कौन हैं? इसके हैं Ottakuthar. 77 name of the most famous, है ना, calligraphics in the Akbar was called Muhammad Hussain Kashmiri. I 78, बहुत लेट हो रहा है ना। जातक कहानियां स्थानीय सर्वेक्षण अधिकारियों को क्या कहा, क्या बताती है? तो रज्जू का। 79, सबसे सुंदर गुप्त मंदिर कहाँ स्थित है? देवगढ़, देवगढ़, देवगढ़। आइए क्वेश्चन नंबर 80, परमाणुवाद के कौन से स्कूल ने प्राचीन समय में परमाणु सिद्धांतों का विस्तार किया था? वैस, वै, वैशेषिक स्कूल। 81, कालीबंगा इस नाम का सबसे महत्वपूर्ण स्थल किस नदी पर स्थित है? घग्गर नदी पर। 82, जर्मन अर्थव्यवस्था के युद्ध समा, समाजवाद नामक एक केंद्रीय नियंत्रण में रखा गया था। किसी जर्मन के लिए यह क्या लिखा है? हाँ, सर्वप्रथम क्या अनुभव था? तो इसका राइट आंसर है संपूर्ण युद्ध का अनुभव था उसे। आइए 84 में कहता है ऊपरी दोआब और रोहिलखंड क्षेत्र में ताल्लुकदारों की एक सांपत्तिक समूह के रूप में किसके, किसमें कदम दिया गया था? तो गांव गणराज्य में और किसमें दिया जाएगा?
Globalisation social theory and global culture पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? Roland Robertson. बस्तियों के चारों ओर बनाई गई सुरक्षा दीवार के निशान कहाँ पाए गए थे? कोट दीजी। रूस के अधीनता का विरोध करने वाले लोगों को समर्थन देने के लिए किस योजना के दरबार द्वारा आर्थिक सहायता का पेशकश की गई थी? मार्शल योजना के द्वारा। हमारा उद्देश्य दृढ़ है, हमारे साधन शुद्धतम हैं और परमेश्वरम, एक मिनट लिखा है, परमेश्वर हमारे साथ है, ये किसने कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था। किसके निवेश द्वारा भारत में पहली बड़ी मीटर गेज लाइंस का विस्तार हुआ था? ब्रिटिश इंडिया गवर्नमेंट, ये तो सभी को पता है। आठवीं शताब्दी के सबसे प्रसिद्ध कश्मीरी हिंदू मंदिर का नाम क्या है? तो श्री मार्तंड सूर्य मंदिर। नेक्स्ट है कि खतरनाक अपराधी बाद में, में बौद्ध भिक्षु बन गया था अंगुलीमाल, डाकू अंगुलीमाल की कहानी तो बहुत ही फेमस है। स्वाल the culture फ्लूरिस तप्ती। चलिए ये तो नहीं, जो इंग्लिश में है तो हम उसे समझा नहीं पाएंगे, तो इस चीज़ को आप खुद से रीड करके समझ सकते हो जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट है, और जो हिंदी है उसको थोड़ा सा ट्रांसलेट कर लीजिएगा, ट्रांसलेट नहीं हो पाया यहाँ पर, गूगल वगैरह से ट्रांसलेट कर लीजिएगा। कौन सा गुण जौरवे संस्कृति की अनूठी विशेषता थी? तो मृतकों का दाह संस्कार। देवापुत्र एक शाही शीर्षक किन शासकों से जुड़े थे? कुषाण। आइए महामंदी के समय दौरान किस वजह से ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार ने भारतीय रुपयों को अवमूल्यन नहीं किया? तो देखिए किसके कारण, कहता है विदेशी प्रेषण भरने के सरकार पर आए अनुग्रह की वजह से। तो कुछ कुछ देखिए जो इकोनॉमिक्स का जो इतिहास है उसको तो पूछेगा ना, चूंकि हिस्ट्री है तो। मनुष्य मुक्त पैदा हुआ है लेकिन हर जगह वह जंजीरों में जकड़ा है, किसके द्वारा अद्यत है भैया? जीन, जीन जकुएस रूसो ने कहा था। किस भारतीय शासक वंश के दौरान तिब्बत में बौद्ध धर्म का परिचय कराया गया था? पाल। आगे बढ़ते हैं। अच्छी सरकार सब शासन का कोई विकल्प नहीं, यह तर्क किसने दिया था? कहा था महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी तो जबरदस्त पूछा जा रहा है, मतलब महात्मा गांधी के जितने सारे तर्क है ना वो तो पूरा का पूरा पढ़ ही लो तो हमारे लिए, मतलब आप लोग के लिए सबसे अच्छा बेस्टर अच्छा रहेगा। अब चलिए हम लोग 103 तक चल गए हैं, चूँकि उधर इंग्लिश में था तो छोड़ दिए, चूँकि ऐसे पढ़ने से क्या फायदा, जब समझा नहीं पाएंगे उसका हिंदी क्या हो रहा है। तो कहता है बॉम्बे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली बैठक निम्नलिखित से किस स्थान पर आयोजित की गई थी? तो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज। जमाल अब्दुल नासेर ने तख्ता पलट के द्वारा किसकी सत्ता हथिया ली थी? तो राजा फारूक का। राजा द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को चलाने का प्रस्ताव भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस उपनिवेश को पारित किया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा कराची। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो आगे मिलता है कि बलबन द्वारा अनुसरण किए जाने वाले सिजदा और पायबोस के परंपराओं को मूल कहाँ पाया है? तो ईरान है, ये ईरान। कहता है ये सयादत अली खान किस राज्य का शासक था? अवध का। आइए 108, कुषाण राजवंश का मूल स्थान है चीन। आइए 109, भाषाई प्रांत समिति को किस नाम से जाता था? धर समिति। आइए 110, सूफियों के 12 आदेशों को क्या कहा जाता है? सिलसिलाहस। आइए, किस मुगल शासक ने सरायों को कस्बों और डाक चौकियों के रूप में इस्तेमाल किया था? तो शेरशाह सूरी। दूसरी सभा संगम के दौरान लिखी गई सबसे पहली तमिल व्याकरण का क्या नाम है? इसका राइट आंसर है तोलकापियम, तोलकापियम। आगे बढ़ते हैं तो मिलता है नेक्स्ट में खिलजियां के सत्ता में उदय के निम्नलिखित में से किसके उच्च कार्य कार्यालयों का अधिकार को समाप्त कर दिया था? तो तुर्क। नेक्स्ट है कि राज्य मुगल आधिपत्य को स्वीकार करने से लगातार इनकार करता रहा, मेवाड़। नेक्स्ट है 1830 से उन्नीस सौ उनतीस तीस के बीच निम्नलिखित भारतीय उत्पादों का कौन सी एक प्रमुख निर्यात की सब वस्तु बनी रही? मतलब जो निर्यात होता रहा वो था चमड़ा। ओह, आगे बढ़ जा रहा है, ये हो गया। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे तो क्या मिलेगा? मिलेगा संगीत समारोह या कीर्तन का लोकप्रिय में से रहस्यपूर्ण अनुभव के रूप में निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रोत्साहित किया गया? चैतन्य के द्वारा प्रोत्साहित किया गया था। राष्ट्रीय गान, ठीक है, कहता है ड्यूसलैंड ड्यूसलैंड उबेर उल्लेस का अर्थ क्या है? जर्मनी जर्मनी सभी पर, यही इसका अर्थ है और क्या होगा। भारतीय संविधान के भाग 4 के लेख 36 से 51 में किसका जिक्र है? तो राजनीति निदेशक के सिद्धांत का जिक्र है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि मुस्लिम लीग के समक्ष चौदह, चौदह तर्क प्रस्तुत करने वाले में से कौन नेता थे? मोहम्मद अली जिन्ना। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो मिल जाता हमें उस बुजुर्ग वियतनामी नेता का नाम बत-, क्या था जिन्होंने वियतनाम के स्वतंत्रता के लिए लीग की स्थापना की थी? Ho Chi Minh. Agra was, uh, built by किसके द्वारा बनाया गया था? अकबर के द्वारा। क्रीमियन युद्ध के दौरान कौन सा देश शक्ति संतुलन के लिए गंभीर खतरा बन गया था? रूस।
आज़ाद हिंद सरकार ने अंडमान और निकोबार द्वीपों को किस रूप में नामकरण किया गया था? शहीद और स्वराज, शहीद और स्वराज। गणित को किस क्षेत्र में प्राचीन भारतीयों का स्पष्ट अवधारणा थी? तो इसका राइट आंसर होगा सार संख्या। अभी नहीं तो कभी नहीं नामक पत्रक किसके द्वारा जारी किया गया है? चौधरी रहमत अली। अभी नहीं तो कभी नहीं, अभी नहीं तो कभी नहीं। औपनिवेशिक ब्रिटिश सेना ने एनफील्ड राइफल के प्रयोग से पहले कौन से राइफल का प्रयोग होता था? Brown Bess. Soviet communist party को कब भंग कर दिया गया था? दो, क्या कहते हैं, दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में। त्रिवर्ग में क्या-क्या शामिल होता है? धर्म, अर्थ, काम। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो क्या था? संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन थे जिनकी देखरेख के ची, चीनी जेलों से अमेरिकी उड़ान भरने वालों उन्नीस सौ चौवन से पचपन का दौरान हुई थी? डेग हम्मारस्कोल्ड। आगे बढ़ते हैं। अग्निमित्र कालिदास के किस नाटक का नायक है? मालिका गिनिमित्रम, मालिका गिनिमित्रम। क्राइसिस एंड सिविलाइजेशन किसके द्वारा लिखा गया था? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। ये लिखा Mahavira fathers was the head of clan called, इसको जंत्रिका कहा गया। चांद, यहाँ थोड़ा मिस्टेक हुआ है, क्या लिखा? चांद मीनार कहाँ पर है? हमें नहीं पता यार, चांद मीनार हुआ या चार मीनार? चार मीनार तो पता है लेकिन चांद मीनार नहीं पता है। अगर आपको पता होगा तो ठीक है। इसका राइट आंसर दिया हुआ है आयोग के अनुसार दौलताबाद, ठीक है, तो हो भी सकता है चांद मीनार भी होगा। आर्थिक प्रयोजन मानवीय आकांक्षाओं का ज्ञान प्रदान करता है और जाने अनजाने माननीय कृत्यों, निर्णयों, संस्थाओं और समाज निर्धारण की मान्यता है। किसके द्वारा? मार्क्स के द्वारा। बलबन के कौन सा, कौन सी व्यवस्था दिल्ली सल्तनत के लिए उपयुक्त साबित होती है? तो सामरिक और कूटनीतिक। बंगाल और बिहार में विद्रोह का मुख्य कारण क्या था? दाग प्रणाली का सख्त परिवर्तन। सबसे मशहूर मध्यकालीन दक्षिणी भारतीय व्यापारी संघ का नाम, ठीक है, एनुर, एनुरवर, एनुरवर। आजीविक संप्रदाय के संस्थापक गोसाला। आगे बढ़िएगा तो मिलेगा घोसा। चोल राजाओं के मलावा में श्री विजय के बीच हुए संवाद के बारे में बताया सुमात्रा। ये देन आपका जो है सो कंप्लीट हो गया। ये आपका क्वेश्चन नहीं, टोटल एक सौ छियालीस, चार क्वेश्चन बच रहा है, एक मिनट रुकिएगा।
क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, विलियम ब्रैडली के अनपढ़ परंतु प्रतिभाशाली तकनीक तक, तकनीकज थे, तो निम्नलिखित में से किस नहर का निर्माण किया था? ये होगा तो ब्रिज वाटर का निर्माण किया था। एक सौ अड़तालीस, औपचारिक रूप से राष्ट्र राज्य प्रणाली को व्यवस्थित करने वाली व्यवस्था का नाम क्या है? वेस्टफेलियो की शांति संधि। एक सौ उनचास, चंद्रगुप्त द्वितीय के समय सिद्ध किए गए धातु विज्ञान के उत्कृष्ट कृति निम्नलिखित में से किस में पाई जा सकती है? महरौली के लौह स्तंभ में। आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन, राम पनिकर कौन सी किताब के लेखक हैं? भारत गाथा। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा ये वीडियो हमें इस कमेंट करके बताएं, लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकन होगा उसे ज़रूर दबा दें ताकि हम जो वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और एक भी वीडियो मिस ना हो, छूटे ना। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें और लाइक और शेयर, लाइक और सब्सक्राइब इसलिए करें, लाइक और कमेंट इसलिए करें क्योंकि आपके लाइक और कमेंट से पता चलता है कि हमारा जो वीडियो है जो हम बना रहे हैं ये सफल है या असफल। अगर सफल है तो अगला वीडियो आएगा, अगर असफल है तो यहीं पे क्लोज किया जाएगा या सुधार किया जाएगा, दोनों में से एक किया जाएगा। बट ऑडियंस तो होनी चाहिए। विदाउट ऑडियंस का अगर कोई स्पीकर है, अगर ऑडियंस ही ना हो तो स्पीकर को का कोई फ़ायदा ही नहीं। अगर हम वीडियो पे वीडियो बनाते जाएं और हमारे इस वीडियो से ऑडियंस को फ़ायदा ही ना हो रहा हो तो इस वीडियो का कोई महत्व नहीं होता है। इसीलिए आप इस चैनल को अपना चैनल समझ करके अधिक से अधिक इस चैनल को प्यार दें, सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, अपने दोस्तों को अधिक से अधिक तक पहुंचाएं और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि सर ये वीडियो अच्छा लगा, अगली बार ये वीडियो लेकर के आए तो हम जरूर बताएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।